हेलो दोस्तों दोस्तों स्वागत करता हूं का आपका आई हमारे चैनल itube classes में। और आज हम लोग UPSC के द्वारा पूछे गए 30 क्वेश्चंस के बारे में बात करेंगे, 30 प्लस क्वेश्चन जो कि UPSC ने सिर्फ एक ही चैप्टर से पूछे हैं। तो ये जो चैप्टर है ना बहुत बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है और ये हमारे हिस्ट्री के सेक्शन से बिलोंग करता है। यहाँ पे ज्यादातर जो पार्ट हम लोग फोकस करेंगे वो Art and Culture के ऊपर करेंगे। पॉलिटिकल हिस्ट्री भी इंपॉर्टेंट है, लेकिन Art and Culture वाला पर्सपेक्टिव हम लोग ज्यादा यहाँ पे फोकस करने वाले हैं क्योंकि ये चैप्टर काफी ज्यादा हाई स्कोरिंग है। कुछ प्रीवियस क्वेश्चंस भी हम लोग यहाँ पे देखने वाले हैं और इंटरेस्टिंग सा चैप्टर है, आपको एक डेढ़ से दो घंटे के अंदर भी इस पूरे चैप्टर को कर सकते हो तो और अपना इससे अपना समय बचेगा। और UPSC आपको पता है सिर्फ सिविल सर्विसेज का एग्जाम ही कंडक्ट नहीं करवाता है, बल्कि CDS, CAPF, एनडीए वगैरह बहुत एग्जाम कंडक्ट कराता है। तो जो पीवाईक्यूज यहाँ पे इंक्लूड किए गए हैं बेसिकली वो इन सभी एग्जाम से यहाँ पे आपके लिए कंपाइल किए गए हैं। पिछले सात आठ सालों में अराउंड 25 से 30 क्वेश्चंस यहाँ पे पूछे गए हैं। तो दोस्तों ये चैप्टर कौन सा होता है? ये चैप्टर होता है हमारा Vijaynagar empire. तो प्रीलिम्स में आपके सिर्फ दस दिन का समय बचा है, तो कोई एक ऐसा चैप्टर जो आपको ऐसा अब आप करना है और हाई स्कोरिंग है तो वो बनता है आपका Vijaynagar empire. जब हम लोग हिस्ट्री के कुछ एम्पायर्स की बात करते हैं तो जैसे मौर्यन किंगडम हो गया, मौर्यन एम्पायर हो गया, गुप्ता एम्पायर हो गया, मुगल एम्पायर हो गया और Vijaynagar empire, ये और चोला भी आप कह सकते हो, लेकिन चोला से उतने क्वेश्चन नहीं पूछे गए हैं जितने Vijaynagar empire से पूछे गए हैं। तो ये चैप्टर आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो आज हम डिस्कशन करने वाले हैं, लेकिन सबसे पहले कुछ पीवाईक्यूज को देखेंगे जो कि UPSC के द्वारा पूछे गए हैं अलग अलग एग्जाम्स के अंदर। आ, मेरा यहाँ पे पर्पस इन क्वेश्चंस को एक्सप्लेन करना नहीं है, मेरा पर्पस सिर्फ यही है कि आपको बताना है कि यहाँ से क्वेश्चंस पूछे गए हैं और इन सभी का आंसर आपको चैप्टर के अंदर मिल जाएगा। जब हम लोग चैप्टर देखेंगे तो आराम से उसको भी आप देख सकते हैं। चलिए तो पहला क्वेश्चन देखिए यहाँ पे पूछा गया, UPSC का ही क्वेश्चन है, टू थाउजेंड सिक्सटीन का क्वेश्चन है। Building Kalyana Mandapa was a notable feature in the temple construction of the kingdom of Vijayanagar. तो सीधा सीधा क्वेश्चन जो है इस चैप्टर से पूछा गया है, एकदम फैक्चुअल टाइप का इंफॉर्मेशन यहाँ से पूछा गया आपसे। देखिए, Who of the following founded a new city on the south bank of the tributary to the river Krishna, undertook the rule of his new kingdom as the agent of the deity to the whom all the land south of the river Krishna was supposed to belong? जो जो कृष्णा रिवर की जो ट्रिब्यूटरी है वो है तुंगभद्रा और वहां पे बना हुआ है हमारा Vijaynagar empire. और Vijaynagar empire को दोस्तों एस्टेब्लिश किया गया था हरिहरा और बुक्का के द्वारा। तो सीधा सा क्वेश्चन आपका यहाँ चैप्टर से पूछ लिया गया है। With reference to Indian history 2021 UPSC का क्वेश्चन है। With reference to Indian history, which of the following statements are true? The Nizamat of the Arcot emerged out of the Hyderabad state. The Mysore kingdom emerged out of the Vijayanagar Empire. Rohilkhand uh, kingdom was formed out of the territories occupied by the Ahmad Shah Durrani. तो UPSC ने जो इसका आंसर दिया है वो दिया है ओनली टू, क्योंकि जो हैदराबाद स्टेट हुआ करता था और जो निजाम ऑफ आरकोट हुआ करते थे, बेसिकली वो हैदराबाद स्टेट से नहीं निकला है, वो हैदराबाद स्टेट का ही एक आप कह सकते हो सैटेलाइट एक जो है टेरिटरी हुआ करती थी। तो ये स्टेटमेंट आपका इनकरेक्ट हो जाता है, ये स्टेटमेंट आपका इनकरेक्ट हो जाता है। Only two is the right answer. हालांकि जो कोचिंग इंस्टीट्यूशंस हैं उन्होंने इसका आंसर वन एंड टू दिया था मोस्टली ने, लेकिन UPSC ने जो अपनी ऑफिशियल की दिया है उसके अंदर ओनली टू को कंसिडर किया है। चलिए जी, अगला जो अपने पास क्वेश्चन आता है, देखिए CDS 2015 का क्वेश्चन यहाँ पे बनता है। Which of the following statements are About Amar Nayaka of the Vijayanagar empire are correct. तो ये क्वेश्चन का पूछा गया है CDS 2015 के अंदर से। तो Amar Nayaka were the military commanders who were given territories to govern the Raya. Raya जो Vijaynagar empire के अंदर किंग्स हुआ करते थे उनको राया कहा जाता था, और नायका हुआ करते थे जो कि ऑफिसर्स हुआ करते थे, मिलिट्री ऑफिसर्स हुआ करते थे। तो उनको टेरिटरीज दी जाती थी, लैंड दी जाती थी, उसका बदले में वो किंग की हेल्प किया करते थे, उनको हॉर्सेस प्रोवाइड करवाना, उनको एलिफेंट प्रोवाइड करवाना, उनको सैनिक प्रोवाइड कराना, वो सब उनका काम होता था। In lieu of the their service and also to the maintain their con-, uh, contingents, they were paid in cash. No, उनको कैश में पेमेंट नहीं दी जाती थी, उनको लैंड की फॉर्म में जो है पेमेंट दी जाती है और कुछ दूसरे इंसेंटिव दिए जाते थे। तो सेकंड स्टेटमेंट आपका इनकरेक्ट हो जाता है, तो ये सारी स्टेटमेंट आपकी इनकरेक्ट होगी और हमारा 1, 3 एंड 4 ये ऑप्शन होगा, करेक्ट हो गया। तो एलिमिनेशन मेथड जो है दूसरे एग्जाम में भी काम करता है, UPSC में भी जबरदस्त तरीके से काम करता है। देखिए ये क्वेश्चन भी UPSC 2021 के अंदर पूछा गया था, last to last year. Question क्या कहता है, according to the Portuguese writing Nuniz, the women of the Vijayanagar Empire were experts in which of the following? तो UPSC Civil Services 2021। देखिए रेसलिंग, एस्ट्रोलॉजी, अकाउंटिंग और सूथसेइंग, भैया इसका आंसर हो जाता है आपका डी। ये क्वेश्चन जो है इस चैप्टर से कवर हो जाता है। नूनीज जो है वो एक, एक, एक वो विजिटर थे जो Vijaynagar empire के में आए थे राजा राया के दौरान, उस समय जो है इन्होंने अपने चैप्टर के अंदर ये बताया है। तो ये सब हम दे-, देखने वाले हैं आने वाले इस चैप्टर में पूरा। देखिए Amar Nayaka system was major political innovation which of the following imperial states Vijayanagar. तो सीधे सीधे क्वेश्चन यहाँ से पूछे गए हैं। CDS 2021 का यहाँ पे क्वेश्चन है, CDS 2018 का क्वेश्चन है, name of the platform used to ritual proposed by the king of the Vijayanagar empire. तो इनमें से कौन सा रिचुअल जो है वहां पे किया जाता था या कौन सा वो प्लेटफॉर्म था जहां पे वो, अ, फेस्टिवल्स किए जाते थे? तो महानवमी डिब्बा, डिब्बा देखिए टिब्बा होता है ना, टिब्बा, तो टिब्बा एक रेज्ड प्लेटफॉर्म होता था, तो वहां पे इसे डिब्बा कहा जाता है, इसे टिब्बा भी कहते हैं कई लोग। तो यहाँ पे बैठ के जो है किंग किया करते थे। इसी पिक्चर वगैरह मैं आपको सभी दिखाऊंगा, मैंने सब कंटेंट आपके लिए यहाँ पे डाल रखा है। CDS 2015 में there were one more question, the Vijayanagar empire received its death blow at the battle of. तो उसकी जो डेथ हुई थी, मतलब वो बैटल में हार गए थे, कहाँ पे हुआ था? तो तलई कोटा जो है नाइनटीन सिक्सटीन सिक्सटी फाइव के अंदर हुआ था, जब बीजापुर, गोलकुंडा और कई सारे किंग्स ने मिलकर जो है Vijaynagar empire के अगेंस्ट में, रामा राया के अगेंस्ट में, जो अवाइडू डायनेस्टी से पढ़ते हैं उनके अगेंस्ट में लड़ाई लड़ी थी। ये सारी इंफॉर्मेशन आपके NCERT के अंदर दिया हुआ है। और ये देखें 2000 एनडीए 2014 का भी यहाँ पे क्वेश्चन है, which of the following statements are Vijayanagar empire are true? The kings claimed the rule behalf of the god Virupaksha. Rulers used the title Hindu Suratna into, uh, indicate their close links. तो इस सुल्तान की बेसिकली जो टर्म होती है, जो दिल्ली सल्तनत हुआ करती थी उसको जो है यहाँ पे हिंदू, जैसे वहां पे दिल्ली सल्तनत थी, मुस्लिम सल्तनत थी, ऐसे ही यहाँ पे इनको हिंदू सल्तनत के नाम से जाना जाता है। तो सुल्तनेत जो है वो सुरतना, ये संस्कृत से जो है लिया गया है। All royal orders were signed in the Kannada, Sanskrit and the Tamil. The royal Portrait sculpture were now displayed in the temples. तो ये दे क्वेश्चन आपसे यहाँ पे पूछा गया है और इस क्वेश्चन का अपना आंसर हो जाता है कि भैया ये जो आ, आ, संस्कृत के बारे में इन्होंने यहाँ पे बात किया और विरूपाक्ष के बारे में बात किया, तो ऐसा माना जाता था कि जो जो गॉड होते हैं, जो किंग्स होते हैं Vijaynagar empire के अंदर, वो विरूपाक्षा जो गॉड हैं उनके बिहाफ पे ही वहां पे रूल किया करते थे, ठीक है। और ये मोस्टली जो ऑर्डर्स हैं वो तेलुगु के अंदर दिए जाते थे, तो ये स्टेटमेंट आपकी इनकरेक्ट हो जाती है। तो one two and four third statement is incorrect. Kannada, Sanskrit और तमिल, यहाँ पे तेलुगु इन्होंने इंक्लूड नहीं किया है और ज्यादातर वो तमिल में नहीं होते थे, तेलुगु, संस्कृत और कन्नड़ा में होते थे, तो ये थोड़ा सा स्टेटमेंट आपका इनकरेक्ट हो जाता है। एनडीए 2018 देखिए क्या कहता है, who among the following travellers were from Italy Vijayanagar kingdom के अंदर, तो इसका सीधा सा आंसर हो जाता है निकोलो कॉन्टी, बिल्कुल फैक्चुअल इंफॉर्मेशन है। Which one of the following dynasties ruled under the suzerainty of the kingdom of the Vijayanagar, तो ये देखिए बिल्कुल सीधा सीधा सा फैक्चुअल सा क्वेश्चन है। तो Sangam dynasty, Saluva dynasty, Tuluva dynasty और अरावीडु डायनेस्टी। अरावीडु डायनेस्टी जो है वो लास्ट डायनेस्टी थी यहाँ पे, जहाँ पे Rama Raya used to be the king, ठीक है, और संगम डायनेस्टी से इसकी शुरुआत हुई थी। तो सीधा सीधा सा फैक्चुअल टाइप का क्वेश्चन है, ये आपको यहाँ पे पूछ सकता है। CDS 2020 2011 के अंदर भी यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया है, the interest of the Vijayanagar and the Bahmani rulers clashes in three separate and the district area of the Deccan, which of the following was not directly associated with the intense conflict. तो Tungabhadra, Krishna Godavari, Kaveri interior and the Marathwada country, तो ये महाराष्ट्र के अंदर पड़ता है, तो यहाँ से इनका कोई खास लेना देना नहीं था, तो आपका करेक्ट आंसर हो जाता है। Which kingdom did the temple of the Hazara Rama, तो विजयनगर सीधा सीधा क्वेश्चन यहाँ पे आपको हो जाता है। CDS 2021 में क्वेश्चन पूछा गया है, match the list of the following, list one और लिस्ट टू की बात कर रहा है। तो देखिए नूनीज की जब हम लोग बात करते हैं तो नूनीज ने जो है Vijaynagar empire के दौरान रूल किया था। उसके अलावा जो जो पोर्तुगीज जैसे मार्टिन इवेंगलो और पोर्तुगीज जो आया करते थे वहां से ट्रैवलर जो है वो Vijaynagar empire के दौरान आया करते थे। तो इस तरह से हम लोग यहाँ पे देख सकते हैं और इस, इस यहाँ पे मैच बना सकते हैं, ठीक है। मोस्टली uh, कुछ क्वेश्चंस ऐसे रहेंगे जिनका आंसर हमें चैप्टर के दौरान ही मिलेगा, तो हम लोग वहां पे डेफिनेटली देखेंगे। Which one of the following works was the composed by the Krishna Deva Raya on the statecraft of the Telugu, तो दो कृष्ण देवा राया जो है उनको Vijaynagar empire में सबसे पावरफुल किंग माना जाता है और उनके द्वारा एक लिटरेचर की एक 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 उन्होंने लिखा था और जिसे कहा जाता है अमुकुंतवलाया, ठीक है, तेलुगु के अंदर उन्होंने लिखा था और बहुत इंपॉर्टेंट ये ग्रंथ माना जाता है, बुक मानी जाती है। CDS 2022 के अंदर क्वेश्चन पूछा गया था, the structure of the Mahanavami Dibba. देखिए दोबारा से महानवमी डिब्बा के बारे में क्वेश्चन आ गया, तो हम्पी जो कि Vijaynagar empire की कैपिटल हुआ करती थी वहां पे इसको पाया गया है। Consider the following pairs famous places river Pandhar Pandharpur, तो ये रिवर का नाम यहाँ पे दिया गया है और उसके अलावा जो है पेड़ का नाम यहाँ पे दिया गया है। तो जो पंधारपुर रिवर है बेसिकली वो आप जो है उसको हम्पी से यहाँ पे मैनेज कर सकते हो, तो ये आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाता है। उसके अलावा देखिए सीपीएफ 2016 के अंदर which of the following 1856 has taken the first detailed photograph, तो जो हम्पी है उसकी फोटोग्राफ लेनी शुरुआत हो चुकी थी, तो अलेक्जेंडर ग्रीनस्लो ने सबसे पहला पिक्चर वहां पे क्लिक किया था। एनडीए 2017 के अंदर क्वेश्चन पूछा गया है, which of the following statement regarding king Krishna Deva Raya is not correct. तो कृष्ण देवराया ने जो ये अमुल कंतमाल्यदा जो लिखा था, जो फेमस मैग्नम ओपस, ये बेसिकली संस्कृत में नहीं लिखा था, तेलुगु में लिखा था। तो इस तरह के बहुत सारे दोस्तों यहाँ पे क्वेश्चन पूछे गए हैं और इन क्वेश्चंस का आपका आंसर वैसे मैंने बता दिया है, कुछ क्वेश्चन का आंसर जो मैंने नहीं बताया है वो चैप्टर के दौरान आराम से आप कर सकते हो। तो जैसे कि देख सकते हैं हम लोग पिछले कितने सालों में यहाँ से क्वेश्चंस पूछे गए हैं, तो Vijaynagar empire एक बहुत बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर हमारे लिए हो जाता है। ज्यादा समय नहीं लगेगा चैप्टर को, अगर आप मेरी वीडियो भी देख लेते हो और अगर आपने पहले से Vijaynagar empire पढ़ा हुआ है तो आप आराम से इसकी रिवीजन कर सकते हो। लेकिन अगर आप अलग से भी पढ़ते हो तक आपने नहीं पढ़ा है तो डेढ़ से दो घंटे में आपका चैप्टर बहुत अच्छे से कवर हो जाता है। चलिए जी, तो शुरुआत करते हैं Vijaynagar empire के बारे में। तो क्या है चीजें यहाँ पे देखिए, Vijaynagar empire को कहा जाता था सिटी ऑफ विक्ट्री, तो ये आपको पता होना चाहिए। और इसको फोर्टीन सेंचुरी के अंदर इसको फाउंड किया गया था और यही ये ये लोकेशन बहुत इंपॉर्टेंट है, ये लोकेशन बहुत इंपॉर्टेंट है। In its head of its stretch from the river Krishna से लेके जो है नॉर्थ में रिवर कृष्णा है और साउथ में जो है वो पेनिनसुलर इंडिया तक जाता है। लोकेशन आपको दिखा देता हूं, देखिए। तो यहाँ पे अपनी पड़ती है रिवर कृष्णा, तो रिवर कृष्णा के नॉर्थ से लेके जो है अपने साउथ इंडिया तक जो है वो स्ट्रेच करता है, राइट। ये बहुत बड़ा Vijaynagar empire था और जो तुंगभद्रा रिवर है वो कृष्णा रिवर की ही ट्रिब्यूटरी है और यहीं पे बना हुआ है हमारा विजयनगर और यहीं पे इसकी कैपिटल है जिसे कहा जाता है हम्पी। बेसिकली जो दोआब रीजन है कृष्णा रिवर तुंगभद्रा के बीच में, यहाँ पे सबसे ज्यादा जो है पावर सिचुएटेड थी उस समय पे, क्योंकि ये एरिया बहुत ज्यादा फर्टाइल माना जाता है, तो एग्रीकल्चर एक्टिविटी बहुत होती थी और हम्पी भी जो है यहीं पे सिचुएटेड है। तो एक तो आपको थोड़ी इसकी लोकेशन पता होनी चाहिए कि क्या कहाँ पे सिचुएटेड था, ठीक है। तो कृष्णा तुंगभद्रा दोआब रीजन, दोआब का मतलब होता है दो रिवर के बीच में जो जगह होती है वहां पे होता है, जैसे हम्पी बनाया गया था। तो हम्पी का नाम कहां से पड़ा है? बेसिकली वहां पे देवी है पंपा देवी। पंपा देवी जो मदर गॉडेस मानी जाती हैं, ये आपको याद रखना है प्रीलिम्स के लिए। पंपा देवी के नाम पे जो है हम्पी वहां पे नाम पड़ा है। लेकिन इसकी डिस्कवरी कैसे हुई? देखिए जो आ, हम्पी का जो पूरा सिटी है Vijaynagar empire के दौरान जो मेजर सिटी हुआ करते थे वो डिस्ट्रॉय हो चुके थे बहुत साल पहले, लेकिन बाद में एटीन हंड्रेड में जो है आ, उसको दोबारा से लाइमलाइट में आया, उसकी खुदाई वगैरह की गई और जो सबसे पहले पर्सन थे उनका नाम था कर्नल कॉलिन मैकेंजी। इनके द्वारा जो है एक्सकवेशन स्टार्ट की गई थी। ये ईस्ट इंडिया कंपनी के अंदर ऑफिसर थे और पहले सर्वे मैप जो है बनाया गया वो इन्होंने ही बनाया था। लेकिन इन्होंने डायरेक्टली खुदाई शुरू नहीं करी थी। बेसिकली जो विरूपाक्षा टेम्पल है वहां के जो प्रीस्ट हैं और जो पंपा देवी जो श्राइन है, जो वहां पे लोग आते हैं पूजा करते हैं, वो सारे मेला वगैरह भी लगता है वहां पे, वहां के जो प्रीस्ट हैं उनकी मेमोरीज में बहुत सारे ऐसे श्लोक हैं, बहुत सारी ऐसी कविताएं हैं जहां पे जो है जिक्र किया गया है Vijaynagar empire का। तो शुरुआती जो रिकॉर्ड दर्ज कराया गया था कॉलिन मैकेंजी के द्वारा, बेसिकली वो यहां से डिटेल उनको मिली थी। और आपको ये पता होगा कि 1856 के बाद जो है हम्पी के अंदर फोटोग्राफ लेनी भी शुरू कर दी गई थी। तो 1856 के बाद जितनी भी फोटोग्राफ ली गई हैं आ, इस आ, हम्पी की Vijaynagar empire के अलग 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 जगह से, उन फोटोग्राफ को पढ़ा गया और फिर बाद में जो है लिटरेचर डिस्कवर किया गया और हम्पी के बारे में हमें पता चला। ये देखिए, ये 1856 में ली गई फोटोग्राफ है, ठीक है, आप यहाँ पे क्लियरली देख सकते हो। तो इस तरह की बहुत सारी फोटोग्राफ को स्टडी किया गया और आपको ये पता होना चाहिए कि जो लिटरेचर है वहां पे जो अलग अलग ट्रैवलर्स आए थे Vijaynagar empire के दौरान, जो है तेलुगु, कन्नड़ा, तमिल और संस्कृत, ये सारी की सारी लैंग्वेज जो है वहां पे बोली जाती थी। तो प्रीलिम्स में सीधा सीधा डायरेक्ट आपसे यहाँ से क्वेश्चन पूछ सकता है कि Vijaynagar empire के दौरान कौन कौन सी लैंग्वेज जो है वो लिटरेचर लिखा गया था। तो तेलुगु, कन्नड़ा, तमिल और संस्कृत सभी के अंदर लिखा गया है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज आपके लिए है। तो इनके बारे में थोड़ा सा बताता चलो आपको कोलिन मैकेंजी के बारे में। तो ये जो है भैया पहले सर्वेयर जनरल ऑफ इंडिया भी रहे हैं और बेसिकली इनका ये पर्पस था, जब इन्होंने हम्पी के बारे में पढ़ा या जो विजयनगर सिविलाइजेशन के बारे में पढ़ा, इनका पर्पस ये नहीं था कि मुझे इतिहास की चीजों को जानना है, नहीं, इनका मतलब ये था कि हमें भैया जो यहाँ पे कॉलोनी है, इंग्लिश जो कॉलोनी है, उसको उसके कंट्रोल को ईजी करना है, ठीक है, क्योंकि जब हम लोग इंडिया के इतिहास को समझेंगे तो हमारे ऊपर कंट्रोल करना थोड़ा इजी हो जाएगा। ये बेसिकली इनका मेन पर्पस था। खैर ये इंपॉर्टेंट कोई खास न्यूज नहीं है एग्जाम के पर्सपेक्टिव से। अब देख लेते हैं कि Vijaynagar empire के अंदर जो रूलर क्लास हुआ करती थी वो किस तरह से काम किया करती थी। बेसिकली यहाँ पे रायाज, नायकाज और सुल्तान, ये तीन जगह, तीन नाम आपको बार बार देखने को मिलेंगे। रायाज बेसिकली जो Vijaynagar empire के किंग होते थे उनको राया कहा जाता था। उसके नीचे आते थे नायका। नायका जो है वो मिलिट्री कमांडर हुआ करते थे, ऑफिसर हुआ करते थे, और सुल्तान जो थे वो उनके साथ जो है लगातार लड़ाई चला करती थी। आपको मैं दिखा देता हूँ यहाँ पे एक मैप जो कि एनसीईआरटी का पार्ट नहीं है। ये नीचे जो आप देख सकते हो ये Vijaynagar empire है, बाद में कालीकट भी इनके अंदर में ही आ गया था। और कालीकट इंपॉर्टेंट है आपके लिए, आपको पता है, क्योंकि यहाँ पे फिर बाद में वास्को डी गामा, पोर्तुगीज जो है ट्रेवलर्स भी यहाँ पे आया करते थे, ट्रेडर्स। यहाँ पे पड़ता है बीजापुर, बीदर, गोलकुंडा, बिरार और अहमदनगर, ठीक है। और ये वाली को भी बाद और और उड़ीसा के अंदर जो रूल किया करते थे उन्हें कहा जाता था गजपति, ठीक है, गजपति रूलर्स। बाद में Vijaynagar empire ने जो है गजपति रूलर्स को भी डिफीट कर दिया था। और ये जो डेक्कन की हम लोग बात करते हैं, बेसिकली डेक्कन सुल्तान की हम लोग बात करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे रूल क्या करते थे बीजापुर वगैरह में, वो डेक्कन सुल्तान उनको कहा जाता है। देखिए यहाँ पे ऊपर लिखा भी हुआ है, ठीक है। ये Vijaynagar empire है, बीजापुर है, इधर गजपति आ जाते हैं। और उसी समय ऊपर जो है दिल्ली सल्तनत चल रही है और राजस्थान के अंदर राजपूत जो है स्टेट के अंदर जो है राजपूताना यानी कि राजपूत रूल कर रहे हैं। तो ये तो थोड़ा थोड़ा आपको इतिहास के बारे में पता होना चाहिए। तो Vijaynagar empire यहाँ पे है, ऊपर है डेक्कन सल्तनत, दोबारा से आपको दिखा देता हूँ। तो ये जो अहमदनगर, बीदर, गोलकुंडा, बीजापुर की बात करते हैं, इन सभी को डेक्कन सल्तनत कहा जाता है। और यहाँ पे मुस्लिम रूलर्स थे, Vijaynagar empire के जो है हिंदू रूलर्स हुआ करते थे। तो एक रिलीजियस डिफरेंट भी इनके बीच में चला करता था। बाद में इनके बीच में फाइट भी हुआ और फाइनली Vijaynagar empire को डिफीट भी कर दिया गया था। तो वो सारी चीजें यहाँ पे चलती हैं। तो कुछ चीजें आपको ये पता होनी चाहिए। तो 1336 के अंदर हरिहर और बुक्का ये दो भाई थे, इन्होंने मिलकर Vijaynagar empire की शुरुआत की और अलग अलग लैंग्वेज को बोलने वाले लोग यहाँ पे रहते थे। और फिर बाद में आपको ये पता है कि नदर्न के अंदर कौन थे Vijaynagar empire को जो टक्कर दिया करते थे वो डेक्कन हुआ करते थे सुल्तान, जो भी हम लोगों ने डायग्राम यहाँ पे देखा है। और गजपति रूलर जो है वो उड़ीसा के अंदर हुआ करते थे और इनके साथ उनकी लगातार फाइट चला करती थी फर्टाइल रिवर वैलीज को लेके, क्योंकि जो रिवर के बीच में जो जगह होता है काफी फर्टाइल होती है। और आप एक चीज देखिए, लैंड जितनी भी फर्टाइल होती है उतनी ही ज्यादा वहां पे क्रॉप्स होती हैं, और क्रॉप्स जितनी ज्यादा होती हैं उतनी ही बड़ी आर्मी को आप कैप्चर, आर्मी को मैनेज कर सकते हो, ठीक है। तो वो सब चीजें यहाँ पे हुआ करती थी। कर्नाटका साम्राज्यम ये क्या है? बेसिकली हम जिसे Vijaynagar empire कहते हैं उस समय के जो राइटर्स हुआ करते थे इसे कर्नाटका साम्राज्यम कहा करते थे। तो ये बेसिकली एक ही बात है, उसमें ज्यादा फर्क कुछ पड़ता नहीं है, ठीक है, सिर्फ लैंग्वेज का थोड़ा सा फर्क आपको यहाँ पे नजर आता है। ये देखिए ये जो आपको नजर आ रहा है ये है बृहदेश्वर टेम्पल है। आज के समय तमिलनाडु के अंदर है, लेकिन एक समय ऐसा हुआ करता था जब तमिलनाडु के अंदर भी Vijaynagar empire का कंट्रोल हुआ करता था। और बृहदेश्वर टेम्पल जो तंजावुर के अंदर बनाया गया रा, राजा राया चोला के द्वारा टेन टेन एंड टेन के अंदर, बेसिकली Vijaynagar empire से पहले इसको बना दिया गया था, लेकिन बाद में विजयनगर के अंदर में आ गया था। तो आज ये तमिलनाडु के अंदर में है और राजा राजा चोला सबसे बड़े किंग माने जाते हैं चोला डायनेस्टी के, उन्होंने इसको बनवाया था बृहदेश्वर टेम्पल, तमिलनाडु के अंदर है, आपको मैं बार बार बता रहा हूँ, ठीक है। वैसे इसका Vijaynagar empire से कोई लेना देना नहीं है, लेकिन बाद में जब विजयनगर के अंदर में आ गया था तो इसकी भी देख रेख Vijaynagar empire के रूलर्स के द्वारा की गई थी। चलिए देखिए, गजपति रूलर्स की हम लोगों ने बात किया, उड़ीसा के अंदर गजपति रूलर्स हुआ करते थे। गज का मतलब होता है एलिफेंट, तो इन्हें कहा जाता था किंग्स ऑफ एलिफेंट, ठीक है। डेक्कन के जो सुल्तान हुआ करते थे इन्हें कहा जाता है अश्वपति। अश्व का मतलब होता है घोड़ा, लेकिन लॉर्ड ऑफ द हॉर्सेस। और जो विजयनगर किंगडम के जो राजा हुआ करते हैं उन्हें कहा जाता है रायास। रायास को कहा जाता है नरपति, मतलब लॉर्ड ऑफ मैन। तो तीन चीजों को पता होनी चाहिए, lord of elephants, lord of horses and lord of man. Lord of man कहा जाता है Vijaynagar empire के रूलर्स को, लॉर्ड ऑफ हॉर्सेस कहा जाता है डेक्कन सुल्तान के, और लॉर्ड ऑफ एलिफेंट कहा जाता है उड़ीसा के। ये तीनों चीजें इस तरह से आपसे वो आराम छोटी छोटी चीजें हैं वो पूछ सकता है। ये बृहदेश्वर टेम्पल के बारे में मैंने आपको बता ही दिया, ठीक है, ये थोड़ा आपको पता होना चाहिए। किंग्स एंड द ट्रेडर्स, ये क्या बात होती है देखिए, क्योंकि जो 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 अरेबियन जो पेनिनसुला है या सेंट्रल एशिया ऐसा है, वहां से हॉर्सेस को इंपोर्ट किया जाता था, क्योंकि हमारे यहाँ पे हॉर्सेस की क्वालिटी बहुत अच्छी नहीं हुआ करती थी। तो ये जो हॉर्सेस वगैरह को मेंटेन किया जाता था, बेसिकली जो लोकल मर्चेंट हुआ करते थे, खुदरई चेट्टीज जिनको कहा जाता है, ये लोकल मर्चेंट जो है वो हॉर्सेस को इंपोर्ट एक्सपोर्ट करने का काम किया करते थे। लेकिन बाद में बाद में जो है पुर्तगीज भी आ गए, एटीन आपको पता है 1498 के अंदर वास्को डी गामा आया, उसके बाद पुर्तगीज ट्रेडर आए, तो इनके साथ भी जो है वहां पे इश्यूज होने शुरू हो गए थे। तो ये भी जो है ट्रेडिंग कम्युनिटी का पार्ट बन गए थे। और जो Vijaynagar empire के जो किंग्स हुआ करते थे वो पुर्तगीज के अंदर बहुत अच्छे रिलेशन हुआ करते थे उनके उनके साथ। आगे थोड़ा इसके बारे में डिस्कशन भी करूंगा। और जो बहुत इंपॉर्टेंट पोर्ट हुआ करती थी वो होती थी कन्नानोर। और जो कॉइन्स यहाँ पे चला करते थे उसका नाम था gold pagoda and Varaha coin. ये आपने नाम याद रखना है, प्रीलिम्स में इस तरह की चीजें पूछ सकता है। लास्ट टू लास्ट ईयर भी वहां पे कॉइन के बारे में क्वेश्चन पूछा गया था, तो इंपॉर्टेंट आपके लिए इंफॉर्मेशन है, ठीक है। चलिए, the apogee and the decline. Apogee का मतलब होता है जब वो कोई किंगडम अपनी पूरी हाइट पे होता है, मतलब सबसे ज्यादा स्ट्रॉन्ग होता है, और डिक्लाइन तो आपको समझ ही गए होंगे। तो बेसिकली Vijaynagar empire को जो है लगभग चार डायनेस्टीज ने जो है वो रूल किया है। पहली डायनेस्टी वो सिंग संगम थी, दूसरी जो है सुलवास थी, तीसरी जो है तुलुवास थी, और सबसे आखिरी वाली आती है उसे कहते हैं अरायविडु। और इसके जो राजा हुआ करते थे वो थे राम राया। बेसिकली संगम, सुलुवु और तुलुवु, ये जो तीनों का किंगडम हुआ करते थे, इनके दिल्ली के जो सॉरी जो डेक्कन सल्तनत हुआ करती थी, Vijaynagar, Golconda and all that, उनके साथ कोई खास झगड़ा नहीं होता था, लेकिन बाद में रामा राया के रूल के दौरान उनके बीच में झगड़ा हुआ और इसके ऊपर जो है उन्होंने अटैक भी किया बाद में, जो गोलकुंडा और बीजापुर जो डायनेस्टी है। तो संगम डायनेस्टी से शुरुआत होती है, फिर सुलुवुज आपको मैंने बता ही दिया, तुलुवुज, और फाइनल जो है अराइवडू के ऊपर जाके वो खत्म होता है। तो तुंगभद्रा और कृष्णा रिवर के बीच का जो दुआब है जिसे रायचूर दुआब कहा जाता है, ठीक है, वहां पे जो है वो सारी चीजें हुई और सुल्तान और बीजापुर के साथ उनका इशू चलता था। कृष्ण देवराया जो है वो सबसे स्ट्रॉन्ग रूलर हुआ करते थे। कृष्ण देवराया को कहा जाता है, उन्होंने बहुत बड़े बड़े टेम्पल्स वगैरह बनाए और बहुत बड़े बड़े गोपुरम बनाए। गोपुरम क्या होता है? टेम्पल के अंदर जो गेट होता है, एंट्री गेट होता है, उसे हम लोग गोपुरम कहते हैं बेसिकली, और वहां पे उन्होंने बनाए। इवन कृष्णदेव राया ने क्या किया, हम्पी से बाहर की तरफ, Vijaynagar empire से बाहर की तरफ एक लोकल टाउनशिप भी चलाई थी जिसे जो है नगलपुरम कहते हैं। ये छोटी छोटी इंफॉर्मेशन आपको इसके बारे में पता होना चाहिए, ठीक है, नगलपुरम उसको कहा जाता है। कृष्णदेव राय की डेथ हो गई थी 1859 के अंदर और उसके बाद जो है उसका डिक्लाइन शुरू हो गया Vijaynagar empire का। और डिक्लाइन होने में सबसे बड़ा रोल यहाँ पे नायकाज का भी आता है। नायका जो है रिवेलियन उन्होंने कर दिया। ऐसा ही मुगल डायनेस्टी के अंदर भी हुआ था, जब औरंगजेब की डेथ हो गई थी तो उनके द्वारा जो गवर्नर को अपॉइंट किया गया था अलग अलग जगह पे, जैसे बंगाल के अंदर, हैदराबाद के अंदर, उधर उधर मैसूर वगैरह के अंदर, तो उन्होंने रिबेलियन कर दिया था, क्योंकि सेंट्रल अथॉरिटी का कंट्रोल जब नहीं रहता है तो ये छोटे छोटे जो नायक होते हैं वो रिबेलियन कर देते हैं। और फाइनली फिर बाद में जो अराइवडू डायनेस्टी है, रामा राया, ठीक है, इन्होंने वहां पे कंट्रोल किया। और फिर राम राया के रूल के दौरान ही जो बीजापुर, अहमदनगर और गोलकुंडा, इनके जो सुल्तान हुआ करते थे उन्होंने राम राया के अगेंस्ट में लड़ाई किया और उस लड़ाई को कहा जाता है तलाई कोटा, ठीक है, तलाई कोटा और राक्षसी तंगाड़ी, ये आपको याद रखना है, राक्षसी तंगाड़ी की बैटल या फिर तलाई कोटा की बैटल, ठीक है। तो बीजापुर, अहमदनगर और गोलकुंडा के किंग्स ने मिलकर रामा राया के अगेंस्ट में लड़ाई किया था। तो ये छोटी छोटी चीजें आपको जो है डेफिनेटली पता होनी चाहिए। उसके अलावा देखिए कुछ लोकेशन आप यहाँ पे देख सकते हो। तो जब Vijaynagar empire का डिक्लाइन हो गया तो बाद में जो राम राया है और उनके जो आ, आ, उनके जो डिसेंडेंट्स हुआ करते थे वो चंद्रगिरी में जाके जो है सेटल हो गए। तो Vijaynagar empire जो है वहां से डिक्लाइन होना शुरू हो गया। गोलकुंडा, बीजापुर वगैरह ने यहाँ पे अपना अधिकार कर लिया था। तो ये सब चीजें चलती रही उसके बाद। और कृष्ण देव राय के बारे में थोड़ी चीजें आपको पता होनी चाहिए क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट रूलर रहे हैं। इनको आंध्र भोज भी कहा जाता था, आंध्र भोज। और कृष्ण देव राय के जमाने में ही जो है बारबाडोसा और डोमिंगो पेस नाम के जो है फॉरेन ट्रैवलर्स ने वहां पे विजिट किया था और पोर्तुगीज के साथ इनके काफी फ्रेंडली रिलेशन हुआ करते थे। Vijaynagar empire के दौरान जो दिल्ली सल्तनत के जो रूलर्स हुआ करते थे, मुस्लिम रूलर्स, और जो दिल्ली सल्तनत के अंदर थे, मतलब डेक्कन सल्तनत और दिल्ली सल्तनत, दोनों के अंदर जो मुस्लिम रूलर्स हुआ करते थे उन्हें यवनाज कहा जाता था। यवना एक संस्कृत का वर्ड होता है, ग्रीक वर्ड होता है, जिसका मतलब होता है कि जो सबकॉन्टिनेंट के बाहर से आए हैं, ठीक है, मुस्लिम रूलर्स, तो उनको बेसिकली यवना कहा जाता था।
दिल्ली Vijaynagar empire और जो डेक्कन सल्तनत है, गोलकुंडा वगैरह एंड ऑल दैट, उनके बीच में लगातार लड़ाई चलती थी, लेकिन उसके बावजूद भी दोनों के बीच में ठीक ठाक रिलेशन हुआ करते थे कृष्ण देवा राय के जमाने में। कृष्ण देव राय को कहा जाता था यवना की establisher of the Yavana kingdom. ये आपसे डायरेक्टली एग्जाम में क्वेश्चन पूछ सकता है कि who is called the establisher of the Yavana kingdom, तो आपका नाम आंसर होना चाहिए विजय कृष्ण नगर कृष्ण देवा राया। ठीक है, ये इनके रिलेशन काफी अच्छे हुआ करते थे बीजापुर गोलकुंडा के साथ, और इसे कहा जाता था यवना, देखिए लिखा हुआ है यवना राज्य स्थापनाचार्य, ये इनको एक उपाधि दी गई थी। तो जब भी डेक्कन सल्तनत के अंदर कुछ इशू हुआ करते तो हुआ करते थे तो कृष्ण देवा राया अपने रिप्रेजेंटेटिव को वहां पे भेजा करते थे, और ऐसा ही उनके केस में भी हुआ करता था। तो उनके बीच में अच्छे रिलेशन थे। उसके अलावा कृष्ण देवा राय के जमाने में आठ ऐसे स्कॉलर्स को अपने दरबार में वो लोग रखते थे जिसे कहा जाता था अष्ट दिग्गजाज। ये अपने नाम याद रखना, अष्ट दिग्गजाज। अष्ट एक संस्कृत का वर्ड है जिसका मतलब होता है आठ। तो ऐसे स्कॉलर्स हुआ करते थे जिसके अंदर जो है अल्लसानी पेद्दन्ना, ठीक है, इन्होंने एक बड़ी इंपॉर्टेंट बुक लिखी थी जिसका नाम है मनुचरित्रम, ठीक है, और he is also known as the Andhra Andhra Kavita Pitamaha, Andhra Kavita Pitamaha इनको कहा जाता है। ये आपको याद रखना है, कृष्ण देव राय के जमाने में ये वहां पे हुआ करते थे। उसके अलावा और भी हमारे पास नाम है, ये ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, ये वाला नाम जो है आपको काफी इंपॉर्टेंट नजर आएगा। कृष्ण देव राय अपने आप में बहुत बड़े राइटर भी हुआ करते थे और इन्होंने एक बड़ी शानदार बुक लिखी थी जिसका नाम था अमुक्त मलायदा। ये हम लोगों ने ऊपर देखा भी था। ये तेलुगु के अंदर लिखी गई है, संस्कृत के अंदर नहीं लिखी गई है। तो तेलुगु के अंदर उन्होंने लिखी थी अमुक्त मलायदा और उर्षा पूर्णियामा, ठीक है, और जम्बवाथी कल्याणम, ये इन्होंने लिखी है संस्कृत के अंदर। तो कृष्णदेव राया जी जो है तेलुगु और संस्कृत के बहुत बड़े स्कॉलर थे और लिखना पसंद करते थे। तो ये थोड़ा आपको पता होना चाहिए कौन सी लैंग्वेज में लिखा है, डायरेक्टली यहाँ से क्वेश्चन ऑलरेडी आ भी चुका है। ठीक है, चलिए जी, the Rayas and the Nayakas, already मैं आपको बता चुका हूँ, राया जो है वो किंग हुआ करते थे और नायका जो है वो मिलिट्री जो है रूलर हुआ करते थे। तो ये अमारा नायका सिस्टम इसको कहा जाता है। ऐसा ही सिस्टम दिल्ली के अंदर भी होता है जिसे इक्ता सिस्टम कहा जाता है, जो कि मुगल रूल के दौरान हुआ करता था। उसमें क्या होता था, एक बड़ा किंग होता था, एक बड़ा किंग जो है अपनी जो टेरिटरी होती थी उसे छोटे छोटे स्टेट्स के अंदर डिवाइड करता था और वहां पे गवर्नर को अपॉइंट किया करता था, और फिर बाद में जो है उस स्टेट को छोटे छोटे तालुक के अंदर डिवाइड किया जाता था। तो ये पूरे का पूरा सिस्टम जो है आज भी इंडिया में इसी तरह के लगभग चलता है। जिसे इक्ता सिस्टम कहा जाता है दिल्ली सल्तनत के टाइम पे, और Vijaynagar empire में इसको जो है अमारा नायका सिस्टम कहा जाता है। जो टैक्सेस वगैरह कलेक्ट करने का काम होता है वो सब जो है बिल्कुल लो लेवल पे होता है। उसके बाद नायका और फिर नायका जो है रूलर को दिया करते थे। तो ये सारी चीजें वहां पे होती थी। नायका जो है वो बदले में क्या देते थे, किंग को एलिफेंट्स देते थे, हॉर्सेस दिया करते थे, सोल्जर्स प्रोवाइड कराया कराया करते थे जब जब लड़ाइयां वगैरह हुआ करती थी। तो ये आपको पता होना चाहिए। अमारा का मतलब होता है, ये संस्कृत वर्ड से निकला गया है समारा, और एक पर्शियन वर्ड है अमीर। अमीर मतलब जो अमीर लोग होते हैं, जो रिच लोग होते हैं, बेसिकली जो नोबल क्लास होती है। तो अमारा जो है वहां से निकला है, तो अमारा नायका सिस्टम ये आपको पता होना चाहिए। और साल में जो है ये जो नायक हुआ करते थे वो किंग को ट्रिब्यूट दिया करते थे, घोड़े दिया करते थे और उनको पैसा दिया करते थे। चलिए जी, और जब आपको ये पता है कि जब हम्पी Vijaynagar empire के जो रामा राया थे वो हार गए थे डेक्कन एम्पायर से, तो वो चंद्रगिरी, मदुरई, इकतारी, तंजावुर जो है यहाँ पे जाके सेटल हो गए थे। और ये जो है नायक जो है पावर का सेंटर भी हुआ करते थे, यानी कि जो गवर्नर हैं वो यहाँ पे सेटअप हुआ करते थे। तो ये थोड़े सी साइट्स आपको पता होनी चाहिए, प्रीलिम्स में इस तरह की इंफॉर्मेशन आपसे पूछ सकता है। चलिए जी, ये हमारे लिए कोई ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। ये वाला पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है कि कौन कौन से फॉरेन रूलर्स ने उस समय पे वहां पे विजिट किया था। तो निकोलो डी कॉन्टी है वो एक, और जो एम्बेसडर जो अब्दुल रज्जाक हैं जो कि पर्सिया से आए थे, Vijaynagar empire में उन्होंने विजिट किया था। उसके अलावा जो है अफसानी निकितिन रशिया से आए थे, आ, उन्होंने फिफ्टीन सेंचुरी के अंदर विजिट किया। और उसके अलावा जो है दुर्ते बारबाडोसा, डोमिंगो पेस और फर्नो नूनिज, फर्नो नूनिज में से जो है लास्ट ईयर क्वेश्चन पूछा गया था UPSC में, ये पुर्तगाल से आए थे, ठीक है। क्योंकि आपको पता है कि 1498 के बाद से जो है आ, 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 जब जब वास्को डी गामा इंडिया में आए तो उसके बाद बहुत सारे मर्चेंट जो है वो पुर्तगाल से आए और पुर्तगाल के राजा ने बहुत सारे रिप्रेजेंटेटिव को अपने यहाँ पे भेजा था। तो ये सब उस दौरान आए थे। तो डोमिंगो पेस डिस्क्रिप्शन क्या लिखते हैं विजयनगर के बारे में? देखिए सीधी सी बात है यार, जो फॉरेन रूलर्स आया करते थे, राजा के दरबार में आया करते थे, गिफ्ट लाया करते थे और अपने साथ गिफ्ट लेके भी जाया करते थे, तो राजाओं के बारे में बहुत बड़ी बड़ी बातें लिखा करते थे। तो हम लोग गारंटी के साथ नहीं कह सकते हैं कि इन विजिटर्स ने जो भी लिखा है Vijaynagar empire के बारे में वो हंड्रेड परसेंट ट्रूथ है। हो भी सकता है लेकिन नहीं भी हो सकता है, कुछ चीजें बढ़ा चढ़ा के लिखी जाती हैं इतिहास के अंदर। तो इन्होंने ऐसा लिखा था डोमिंगो पेस ने कि जो Vijaynagar empire है वो रोम से भी बड़ा है और पहाड़ी के ऊपर अगर आप चढ़ के देखोगे तो Vijaynagar empire को बहुत दूर दूर तक नजर आता है। और जो नूनीज ने क्या कहा था, king had woman astrologer also. तो नूनीज ने वीमेन के रोल के बारे में बहुत कुछ लिखा है कि वीमेन एस्ट्रोलॉजर हुआ करती थी, वीमेन रेसलर हुआ करती थी और जो है दरबार के अंदर भी काम किया करती थी, पढ़ी लिखी वीमेन हुआ करती थी जो कि प्रीस्टली क्लास से होती थी या फिर जो है वो किंग क्लास से हुआ करती थी। ऐसा नूनीज ने लिखा है, जहां से UPSC में जो है क्वेश्चन ऑलरेडी पूछा गया, हम लोगों ने देख लिया था। उसके अलावा वाटर रिसोर्सेज के बारे में बात करें तो आपको पता ही है कि तुंगभद्रा रिवर जो कृष्णा रिवर की ट्रिब्यूटरी है वहीं पे जो है वो हम्पी बना हुआ था, it was the capital of Vijayanagar. तो वहां से जो है पानी को लिया जाया करता था, ठीक है। तो एम्बैंकमेंट्स वगैरह बनाई गई थी और कई सारे टैंक वहां पे बनाए गए थे। कमलापुरम टैंक जो है, एक थोड़ा नाम आप याद रखोगे यहाँ पे, ठीक है। वो उस तरह की चीजें यहाँ पे चलती थी, तो पाइप के द्वारा जो है पानी वहां पे आया करता था और ये थोड़ी चीजें आपको पता होनी चाहिए। फोर्टिफिकेशन जो है वहां पे तीन तरीके से होता था, तो बीच में अपना सेंटर होता था, तीन तरह की दीवारें जो है वहां पे हुआ करती थी फोर्टिफिकेशन में, तीन तरह की वॉल होती थी। तो पहली वॉल के अंदर आप एंट्री करोगे तो बीच में वो खेत वगैरह दिखाई देते थे, फिर आप दूसरी वॉल के अंदर एंट्री करते हो, बीच में खेत वगैरह दिखाई देते थे, फिर तीसरी वॉल के अंदर एंट्री करते हैं जहाँ पे सबसे बड़ा जो है महल होता है, सबसे बड़ा जो है पैलेस होता है। तो ये तीन लेयर के अंदर इसकी जो है प्रोटेक्शन की जाती थी। अब इसके अंदर खेत क्यों होते थे? क्योंकि कई बार क्या होता है, अगर फॉरेन, अगर एनिमी अगर आपके ऊपर अटैक करता है तो आपका जो है रास्ता रोक लेता है, जिसकी वजह से जो राशन की कमी हो जाती है। तो उससे बचने के लिए हम्पी के अंदर क्या किया गया था, बाहर की तरफ दीवारें लगाई गई थी और उसके अंदर ही खेती बाड़ी की जाती थी, ताकि अगर बाद में कोई बाई चांस लड़ाई वगैरह हो जाती है तो ये जो राशन वगैरह की सप्लाई है वो भरपूर तरीके से होती रहे। ये इस तरह की चीजें होती थी। और ये जानकारी हमें कौन देता है? अब्दुल रज्जाक जो है पर्सिया से जो आए थे, उन्होंने इसकी पूरी जानकारी हमें दी है। और ये जो कंस्ट्रक्शन होती थी इसमें किसी तरह की मोटार वगैरह यूज नहीं होता था कंस्ट्रक्शन में, यानी कि सीमेंट वगैरह का यूज यहाँ पे नहीं होता था। और ये इस तरह की दीवारें और कनाल सिस्टम वहाँ पे डेवलप किया गया था, ठीक है। तो थोड़ा सा आप यहाँ पे इसको देख सकते हो। उसके अलावा कई सारे लोगों ने यहाँ पे इसके बारे में अलग अलग चीजें लिखी हैं उसके बारे में, ठीक है। तो फोर्टिफिकेशन वॉल थी, ये देखिए ये दीवार है, इस तरह की आपको नजर आती हैं। अभी कंप्लीटली खत्म हो चुके हैं दीवारें, हल्की फुल्की एक दो परसेंट ही इनका रेमिनेंट्स बचे हुए हैं, लेकिन यस थोड़ा हम इसको डेफिनेटली देख सकते हैं। तो एग्रीकल्चर जो है लैंड वहां पे पाई जाती थी, ये मैंने आपको यहाँ पे दिखाई दिया है, ठीक है। ये देखिए गोपुरम है, गोपुरम बेसिकली टेम्पल के अंदर जब आप एंट्री करते हो तो ये दरवाजा होता है, गेट एंट्री होती है। और गोपुरम के अलावा अगर आप वहां के पैलेस को देखोगे तो वहां के पैलेस में जो है टर्की सुल्तान का जो इंडो इस्लामिक जो इन्फ्लुएंस है वो साफ साफ नजर आता है, छज्जे वहां पे नजर आते हैं और इस तरह की जो है गेट्स वहां पे नजर आते हैं। ये मैं आपको आगे भी दिखाऊंगा, ठीक है। तो ये थोड़ा आप इसको देख ले देख लीजिएगा। उसके अलावा मुस्लिम इन्फ्लुएंस बहुत नजर आता है रेजिडेंशियल क्वार्टर के अंदर। बेसिकली हम्पी को तीन हिस्सों में डिवाइड किया गया था Vijaynagar empire को, अगर आप देखेंगे यहाँ पे तो तीन हिस्सों में कौन कौन से होते हैं। एक होता है अपना जहां पे रॉयल क्वार्टर होता है, एक होता है जहां पे अर्बन क्वार्टर होता है, और एक क्वार्टर होता है जिस जो कि नॉर्मल क्वार्टर होता है, ठीक है, नॉर्मल क्वार्टर। तो नॉर्मल क्वार्टर में तो आम आदमी रहते हैं, और उसके अलावा जो अर्बन क्वार्टर होता है यहाँ पे यूजुअली ट्रेडर्स रहते हैं, और जो रॉयल एम्पायर होता है यहाँ पे जो है राजा लोग रहते हैं, ठीक है, उनके मंत्री संतरी वगैरह वो सब लोग रह, यहाँ पे रहते हैं, जो कि हमें बताया गया था बाय बारबडोसा और पुर्तगीज जो ट्रेवलर यहाँ पे हुआ करते थे। ये देखिए उस तरह उस और उसी Vijaynagar empire में जो है चाइनीज पोर्सलिन भी मिलती थी, इसका मतलब चाइना के साथ भी उनके ट्रेडिंग रिलेशन हुआ करते थे, ठीक है। और मॉस्क भी वहां पे पाया गया है, ये आप मॉस्क यहाँ पे क्लियरली देख सकते हो। तो इसका मतलब यह है कि मुस्लिम्स को भी वहां पे अच्छा खासा पैटर्नेज मिलता था। तो जो लड़ाई थी Vijaynagar empire और डेक्कन सुल्तानेत के बीच में, वो बेसिकली रिलीजन की लड़ाई नहीं थी, वो टेरिटरी की लड़ाई थी, जैसे कि आप यहाँ पे क्लियरली देख सकते हैं। रॉयल सेंटर के अंदर भी टेम्पल्स पाए जाते हैं, सिक्सटी टेम्पल्स वहां पाए जाते हैं। और विजयनगर के एम्पायर के अंदर जो एक और रीजन होता है उसे जो है हम लोग सेक्रेड जोन कहते हैं। सेक्रेड जोन होता है एक आपका रॉयल जोन होता है, और एक आपका जो है जो ट्रेडिंग कम्युनिटी का जोन होता है, वो तीन तरह के जोन होते हैं। हर जोन में जो है अलग अलग तरह के टेम्पल्स वहां पे पाए जाते हैं।
ठीक है, आप यहाँ पे देख सकते हो हाउस ऑफ विक्ट्री। तो ये पेइस ने जो है, ये देखिए महानवमी डिब्बा है, जिसके बारे में एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया था, महानवमी डिब्बा। तो एक तरह का प्लेटफॉर्म है और यहाँ पे बहुत सारे फेस्टिवल्स होते थे जहाँ जिसके ऊपर राजा बैठा करते थे और सबको देखा करते थे, गाना बजाना, नाचना कूदना वो सब होता था। ठीक है, इसे महानवमी टिब्बा कहा जाता है। महानवमी मतलब ये जो नवरात्रे जो होते हैं, जो नाइन्थ डे होता है दशहरा, उस दिन मनाया जाता है नॉर्थ इंडिया के अंदर, और बंगाल के अंदर दुर्गा पूजा की जाती है। उसी दौरान Vijaynagar empire में इस टिब्बे के ऊपर बैठ के राजा जो है वो सारी एक्टिविटीज को देखा करते थे और एंजॉय किया करते थे। तो ये थोड़ा आपको यहाँ पे डेफिनेटली पता होना चाहिए। और ये आप देख सकते हैं यहाँ पे ये लोटस महल है बेसिकली, और ये जो लोटस महल है इसके अंदर भी बहुत सारी एक्टिविटीज उस समय पे हुआ करती थी और यहाँ पे वर्शिप की जाती थी हॉर्सेस की और इमेजेस वगैरह जो थी, और बफेलोज को सेक्रीफाइस किया जाता था तो उनको काटा जाता था और वो सब चीजें यहाँ पे होती थी। ठीक है, महानवमी डिब्बा के अंदर जो है वो सब होती थी। उसके अलावा जो है लोटस महल मैंने आपको दिखाई दिया, एक बड़ी इंपॉर्टेंट बिल्डिंग है। लोटस महल की अगर आप दीवारों को देखोगे इस तरह से, तो वहां पे जो है आपको नक्काशी और स्टैचूज और अलग अलग तरह की चीजें आपको देखने को मिलेंगी। एक डिटेल आर्क, क्योंकि जो आर्क बनाई जाती थी ये बेसिकली एक इस्लामिक इन्फ्लुएंस का ही होता था जो कि मिडल ईस्ट से आया था, और Vijaynagar empire के अंदर भी जो है इस तरह की टेक्नोलॉजी को यूज किया जाता था। तो एक इंडो इस्लामिक कंबाइंड जो है एक आर्किटेक्चर यहाँ पे आपको नजर आता है। ठीक है, मैकेंजी ने जो है एक और बिल्डिंग की यहाँ पे बात की है, ये देखिए लोटस महल की वो यहाँ पे बात करें, फोटोग्राफ है जो लोटस महल का लिया गया है। ठीक है, उसके अलावा यहाँ पे देखिए एक और बिल्डिंग है आपको नजर आ रही होगी, ये एलिफेंट स्टेबल्स हुआ करते हैं जिसके अंदर हाथियों को रखा जाता था, और ये इसका जो है आप डायग्राम भी देख सकते हो। ठीक है, तो ये थोड़ी चीजें आपको यहाँ पे देखने को मिली। हजारा रामा टेम्पल जो है ये भी काफी इंपॉर्टेंट टेम्पल है, ये आप यहाँ पे देख सकते हो। हजारा रामा टेम्पल के ऊपर जो है बड़ी जबरदस्त नक्काशी की गई है और इसको भी बनवाया गया था उस समय पे। ठीक है, चलिए उसके अलावा सैक्रेड सेंटर देखिए, मतलब बताया ना विजयनगर के अंदर सैक्रेड सेंटर भी हुआ करता था जहाँ पे मोस्टली मंदिर वगैरह हुआ करते थे। ठीक है, तो यहाँ पे सैक्रेड टेम्पल के अंदर जो एक बहुत इंपॉर्टेंट जो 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 टेम्पल यहाँ पे माना जाता है वो है रामायणा टेम्पल, जहाँ पे रामायण से संबंधित बहुत सारी चीजें लिखी जाती हैं। और विजयनगर में कहा जाता है कि विजयनगर बेसिकली की जो पहाड़ियां हैं वहां पे उन पहाड़ियों में कौन रहते थे? सुग्रीव और वली रहते थे। वली, आपने अगर रामायण याद हो तो जो सुग्रीव हैं और वली हैं उनके बीच में आपसे लड़ाई हुआ करती थी, तो हनुमान जी वहां पे रहते थे, आए थे, और बाद में यहीं से जब राम ने लंका के ऊपर चढ़ाई की प्रभु राम ने, तो यहाँ पे से सुग्रीव उनके फ्रेंड बने और उसके बाद में जो है वो सेना लेके आगे गए। तो ये माना जाता है कि सुग्रीव का किंगडम वहां पे हुआ करता था, तो एक बहुत इंपॉर्टेंट वहां पे है। और पंपा देवी का जो मदर गॉडेस मानी जाती है कर्नाटका की, और फिर बाद में जो है विरूपाक्षा, जो विरूपाक्षा बेसिकली एक शिव के अवतार हैं, और पंपा देवी के बीच में और विरूपाक्षा के बीच में शादी हुई थी, और वहां पे आज भी वो फेस्टिवल बड़े धूमधाम से मनाया जाता है विरूपाक्षी टेम्पल के अंदर। उसके अलावा उसके अलावा वहां पे कुछ जैन टेम्पल्स भी पाए जाते हैं, तो इसका मतलब Vijaynagar empire से पहले वहां पे जैन किंगडम भी ठीक ठाक जो है था। फिर जो है ये जो टेम्पल बिल्डिंग का जो ट्रेंड चला Vijaynagar empire में, बेसिकली वो चोलवा, पल्लवा, होयसाला और चालुक्य से आया था। बाद में Vijaynagar empire के रूलर्स ने भी इसको कंटिन्यू किया था, तो वो कुछ चीजें इसके अंदर जो है बताई गई हैं। उसके अलावा जो वीरापाक्षी और पंपा देवी की श्राइन तो यहाँ पे इंपॉर्टेंट खैर है ही, ठीक है। तो श्री विरूपाक्षा ये बेसिकली बहुत बड़े गॉड वहां पे माने जाते हैं, और ऐसा माना जाता है कि जो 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 Vijaynagar empire के जो किंग हुआ करते थे वो विरूपाक्षा के ही अवतार हुआ करते थे, इनकारनेशन हुआ करती थी या उनके बिहाफ पे रूल किया करते थे। और उन्हें कहा जाता है हिंदू सुरातरना, मतलब हिंदू सुल्तान। जैसे दिल्ली सल्तनत होती है ऐसे हिंदू सुल्तान भी यहाँ पे माने जाते थे। तो ये थोड़ी चीज आपको पता होनी चाहिए। आप यहाँ पे देख सकते हो ये विरूपाक्षा का टेम्पल है जो कि बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट टेम्पल है। फिर गोपुरम और मंडपास, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज होती है। मंडप का मतलब क्या होता है, देखिए मंडप आप यहाँ पे देख सकते हो, ये मंडप है एक तरह से, ठीक है। देखिए ये एक तरह का आपको एक प्लान दिखाया गया है। तो ये आपको जो नजर आई ये श्राइन है, ठीक है, श्राइन जहां पे मेन डेटी को रखा जाता है, जहां पे पूजा अर्चना की जाती है। और ये एंट्री गेट होते हैं जिसे हम लोग गोपुरम कहते हैं। तो एक गोपुरम आप यहाँ पे देख सकते हो, गोपुरम आप यहाँ पे देख सकते हो, एंट्री गेट होती है। तो यहाँ से आते हैं और ये होता है बीच में मंडप, ठीक है। मंडप के अंदर बहुत सारे पिलर्स होते हैं, ये जितने डॉट्स आपको नजर आ रहे हैं सब पिलर्स होते हैं। यहां से आप गुजरते हो और फिर बाद में आप फाइनली श्राइन पे पहुंचते हो। तो गोपुरम और जो मंडप है बहुत इंपॉर्टेंट जो है यहाँ पे फीचर माना जाता है, ठीक है। आप मंडप यहाँ पे देख सकते हो। और मंडप पे देखिए अलग अलग तरह के स्टैचूज जो है यहाँ पे बनाए गए हैं विरूपाक्षा टेम्पल के अंदर। तो ये भी एक नक्काशी बड़े जबरदस्त तरीके से की गई है। इसे यली पिलर्स कहते हैं, ये आपको पता होना चाहिए। इस तरह के पिलर्स आपको नजर आएंगे, ये देखिए ये है यली पिलर, ठीक है, नाम आपसे पूछ सकता है। तो विट्ठला टेम्पल बहुत इंपॉर्टेंट टेम्पल है, और विरूपाक्षा टेम्पल के अलावा विट्ठल टेम्पल बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे भी जो है हर साल जो है वो फेस्टिवल्स यहाँ पे लगाए जाते हैं। विट्ठल टेम्पल की सबसे बड़ी खास बात यह है कि यहाँ पे एक चेरियट लगाया गया है, ठीक है, एक रथ के ना तौर पे चेरियट जो है विट्ठल टेम्पल की बड़ी खास बात है। और इसका यूज क्या होता था ये अभी तक हमें क्लियर नहीं है, लेकिन ऐसा माना जाता था कि जो वहाँ के जो डेटी होते हैं वो इस चैरियट के अंदर बैठ के जो है यात्रा करते हैं, और यहाँ पे मैरिज कराई जाती है डेटीज वगैरह की, तो उसके लिए जो है इसका यूज किया जाता है। तो ये छोटी छोटी चीजें आपको पता होनी चाहिए। उसके अलावा गोपुरम आप देख सकते हैं मदुरई में जो यहाँ पे गोपुरम बनवाए गए हैं, विट्ठला टेम्पल के अंदर भी गोपुरम आपको देखने को मिलेंगे। और ठीक है, वो थोड़ी चीजें आप यहाँ पे देख सकते हैं। उसके अलावा ये कुछ पिक्चर्स के द्वारा के थ्रू मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूँ। तो Vijaynagar empire तो हमें अच्छे से पता ही है। और ये जो रूइंस हैं, बेसिकली बेसिकली Vijaynagar empire तो बड़े सालों पहले ही बर्बाद हो गया था, लेकिन कुछ रूइंस आपको वहां पे देखने को मिलते हैं। ये देखिए आपको यहाँ पे नजर आता है, यह है क्वींस बाथ। तो क्वींस बाथ एक और वहां पे बिल्डिंग पाई जाती है जहां पे किंग, जो किंग होते थे या जो रानियां हुआ करती थी वो बात किया करती थी। इसके अंदर की तरफ आपको जो है ये छज्जे वगैरह देखने को मिलते हैं, और अंदर की तरफ आपको ठीक ठाक जो है कंस्ट्रक्शन देखने को मिल रही है, लेकिन बाहर की तरफ से पूरा फ्लैट है। तो ये क्वीन बात आपको पता होना चाहिए। उसके अलावा लोटस टेम्पल मैंने आपको दिखाई दिया, डबल स्टोरी होता है लोटस टेम्पल। और लोटस टेम्पल में किंग क्या किया करते थे, दूसरे जो किंग्स होते थे या प्रीस्ट हुआ करते थे उनको बुलाया करते थे, उनके साथ बातचीत किया करते थे। डबल स्टोरी है, तो ये एक इंपॉर्टेंट फीचर है। ये आप देख सकते हो महानवमी टिब्बा, ये प्रेजेंट फोटोग्राफ है इसकी, और ये एलिफेंट जो है स्टेबल आता है, आप इसकी पिक्चर भी देख सकते हो। ये है वाटर टैंक जो बनवाया जाता था उस समय पे, और ये आपका जाता है रामचंद्र टेम्पल, ठीक है, रामचंद्र टेम्पल, जहाँ पे रामायण के संबंधित बहुत सारी पिक्चर्स और स्टैचूज वगैरह वहाँ पे बनाए गए हैं। और ये आप जो है विरूपाक्षा टेम्पल जो है देख सकते हो इधर से, ये है आपका विठला टेम्पल है। इधर जो है बाजार स्ट्रीट है, बाजार स्ट्रीट मतलब जो विरूपाक्ष टेम्पल है उसके सामने जो है बाजार स्ट्रीट है। इसके दोनों तरफ जो है दुकानें हुआ करती थी और जो लोग आया करते थे, किंग आया करते थे, रानी आया करती थी, वो यहाँ पे शॉपिंग किया करती थी बेसिकली, जो कि विरूपाक्षा टेम्पल के सामने है। ऐसे ही विठला टेम्पल के अंदर बनाया गया है ये चेरियट, ठीक है, ये आप यहाँ पे क्लियरली देख सकते हो। और ये गोपुरम आपको यहाँ पे नजर आ रहा होगा, आप इसको भी देख सकते हैं। ये है आपका मैरिज हॉल, ठीक है, जहाँ पे डेटीज वगैरह की शादी करवाई जाती थी इस तरह के मंडप में। तो ये थोड़ा सा आप डेफिनेटली यहाँ पे देखेंगे। और इस तरह से जो है हमारा ये कोई खास इन्फॉर्मेशन हमारे लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, अगर इसको आप पढ़ना चाहो तो पढ़ सकते हो। तो दोस्तों इस तरह से हमसे पूछा गया बाजार के बारे में मैंने आपको बता ही दिया है। बाजार के अंदर बहुत कुछ जैसे रूबीज, डायमंड्स, एमरल्ड्स वगैरह, इन सब की ट्रेडिंग वहां पे होती थी। Apart from that orange, grapes, horses, nug. Basically Vijaynagar empire को कहा जाता है कि जब हम्पी अपने चरम सीमा पे था तो दुनिया का सबसे रिचेस्ट जो है एक एम्पायर हुआ करता था, ऐसा माना जाता है। नूनिज ने यहाँ पे कहा है कि सिर्फ वेजिटेरियन ही नहीं बल्कि नॉन वेजिटेरियन फूड भी वहां पे मिलता था, जैसे मटन, पोर्क वगैरह वो सब वहां पे मिलता था, क्योंकि अच्छी खासी मुस्लिम पॉपुलेशन भी वहां पे रहती थी। तो ये जो है थोड़ा सा आपको पता होना चाहिए। अभी भी Vijaynagar empire के बारे में खूब सारी एक्सकेवेशन वगैरह हम लोग कर रहे हैं और शायद फ्यूचर में और भी ज्यादा होंगी। तो ये देखिए, ये खुदाई के दौरान ही कृष्ण देवा राया का जो है एक स्टैचू मिला है। और कृष्ण देवा राय को अगर देखेंगे इनके फेस के ऊपर जो है स्मॉल पॉक्स के निशान नजर आते हैं, थोड़े से गड्ढे वगैरह नजर आते हैं। मीडियम हाइट के थे, फेयर कॉम्प्लेक्शन था, गोरा चिट्टा रंग था इनका। आ, तो थोड़ा सा आप इसको यहाँ पे देख सकते हैं। चलिए जी, ठीक है। उसके अलावा आप ये देखिए क्वींस बाथ का जो इंटरनल स्ट्रक्चर वाली एडमिन को बात कर चुके हैं। तो एक समरी के अंदर हमें बताया गया है यहाँ की जो डेटेड हिस्ट्री है, तो ट्वेल्व हंड्रेड से थर्टीन हंड्रेड के बीच में आप देखिए दिल्ली सल्तनत की स्थापना हुई। फिर उसके बाद में जो है Vijaynagar empire जो है थर्टीन फोर्टीन में जो है बनाया गया थर्टीन थर्टी सिक्स में बुक्का हरिहरा के द्वारा, और बहामनी किंगडम को भी जो है उसी दौरान यहाँ पे एस्टेब्लिश किया गया था। फोर्टीन हंड्रेड से लेकर फिफ्टीन हंड्रेड तक जो है गजपति किंगडम ऑफ उड़ीसा जो है इनकी स्थापना हुई। बाद में इनको जो है डिफीट कर दिया गया था Vijaynagar empire. और फिफ्टीन हंड्रेड से सिक्सटीन हंड्रेड के बीच में जो है पोर्तुगीज ने जो है गोवा के ऊपर अधिकार कर लिया था, Vasco da Gama and all that. और फिर बाद में जो है जो लड़ाई हुई थी बहमनी किंगडम गोलकुंडा अहमदनगर ने, उन्होंने जो है वो किया था। और फिफ्टीन फिफ्टीन ट्वेंटी सिक्स के अंदर फाइनली जो है बाबर ने बाबर ने मुगल एम्पायर की स्थापना की थी। तो ये थोड़ी थोड़ी चीजें आपको जो है पता होनी चाहिए। कुछ रूलर्स वगैरह के नाम यहाँ पे दिए गए हैं। Green Alexander Greenshaw takes the first detailed photograph, यहाँ से CDS में डायरेक्टली क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, है ना। उसके अलावा मैकेंजी जो है उन्होंने विजिट किया था Vijaynagar empire को एटीन हंड्रेड के अंदर, वो सारी चीजें। जॉन मार्शल जो है कंजर्वेशन उनके दौरान शुरू हुई थी। Hampi declare as a world heritage UNESCO site nineteen eighty six के अंदर। तो ये डेट्स भी काफी इंपॉर्टेंट होती हैं आपके लिए, फैक्चुअल सी इंफॉर्मेशन आपसे वो एग्जाम में पूछ लेता है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन कुछ आप यहाँ पे दिए गए हैं, आप इनको भी अटेम्प्ट करने की कोशिश कर सकते हो। तो दोस्तों कहने का मेरा मतलब ये है कि Vijaynagar empire से इतने सारे क्वेश्चन पूछे गए हैं।
एग्जाम में, जिनकी कोई हद नहीं। एक छोटा सा चैप्टर है, ओनली थर्टी थर्टी फाइव पेजेस का है, आप इसको आराम से डेढ़ दो घंटे में पढ़ सकते हैं और बहुत क्वेश्चंस यहाँ से आते हैं। तो एक ऐसा चैप्टर जो UPSC के पर्सपेक्टिव से बहुत इंपॉर्टेंट है, तो उसके लिए मैं कहूंगा आप Vijaynagar empire को कंसीडर कर सकते हैं। बहुत कम आपको पढ़ना पड़ेगा, लेकिन क्वेश्चंस आने के चांसेस बहुत ज्यादा हो जाते हैं। ये जो पूरा पीडीएफ है आपको अवेलेबल है, इसको आप जो है नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको मैं लिंक दे दूंगा, उसके ऊपर क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हो, या फिर आप हमारा व्हाट्सएप जो है ग्रुप उसको भी ज्वाइन कर सकते हो। नंबर आपको दे देता हूँ nine six five zero five one seven one eight three. आप इसके ऊपर व्हाट्सएप कीजिए और मैं आपको ग्रुप के अंदर ऐड कर दूंगा। उस आपको वहाँ पे डेली न्यूज़पेपर आपको मिलता है, डेली करंट अफेयर आपको मिलता है, और ये पीडीएफ भी आपको वहाँ पे अवेलेबल हो जाएगी। ठीक है जी, चलो दोस्तों इसके साथ जो हम यहाँ पे एंड करते हैं। Thank you very much, all the best, जय हिंद।